आज हम इल्टेबल पर बात करते हैं कि इल्टेबल क्या चाहिए इल्टेबल को हम पहले डिपाइन कहते हैं कि एटिबुलेशन या टिबुलेटर स्टेड में इसको आप टेबुलेशन भी कहते हैं या टेबुलेशन इस तरह भी लिख सकते हैं अगर आप इसको जिदर से काफी कर लें सपोस्ट आप के दिखेजिए इसको आप एटेबुलेटिट स्टेटमेंट देट यूज वाल्यूम आपको पर मिनट एरिया या यील्ड आपको पर मिनट एरिया या यील्ड वाल्यूम जितनी भी चीज़े जितनी भी परमेटर वह बात में आप पढ़ेंगे कि इसमें कितनी परमेटर थे एरिया फार इसके साथ एन अदर परमेटर भी हैं इन अदर परमेटर वाल्यूम टेबल ने वाल्यूम टेबल में किते थी वाल्यूम टेबल में ये कहते ही कि वहीं हमारी पास एक तरफ पे तरफ पर हमारे पास और दाइमीटर है और दूसरी साइट पर हमारे पास वाय्यूम है जब कि इंड के इस तरह नहीं है यह इंड डिपरिंट कंसेप्ट है कि इसमें वाय्यूम और फिर अधर पेरामीटर वो अधर पेरामीटर में आपको बता देते हैं कि वो कुन से पेरामीटर थे तो यह जब टेबुलेटर स्टेटमेंट में आ जा जाते हैं तो उसका हम कहते हैं यह अब वो दूसरी पेरामीटर जो है वो यह पेरामीटर थे जो कि आपको देता है फ पेस्पेशल में कर देता हूँ, पेस्पेशल में आजाती है पेस्पेशल, इसमें वो फार्फूर्व वाला रोनी है, इसको हमें आपको भी कर देता हूँ, इसको में खुद ही लिख लेता हूँ, आप लोगें के लिए, आपके पास ये टेबल की शकल किस तरह होगी, तो ये टेबल की जो शकल होगी वह इस तरह होगी, एज आप दा क्राफ ये पारस पाप अच्छा, ठीक है, एज आप दा पारस टाफ हो गया एक, फिर एज आप दा क्राफ पे आप कोई भी देख सकते किजिए, एज जो है वो टें टू टें येर से, ठीक है, टें टू टू ट्वंटी येर से सारी, एप दो टक्राइठ, लूपर थर्टी जर था in x кстати पार था प्रें ह। दीक है, पिर थर्टी तो खाप डाक सिर्फ, इन टिर्फर्टी न गिशन एक दिस पार था त्टीक है, पुमी होगे पुम। 50 years 50 से ले कर 60 60 से ले कर 70 and so on depending upon the rotation of their particular species यह बात आप यहाँ पर याद रखेंगे कि जो यह टेबल होती है यह टेबल are required for one species and one site quality यह एक species के लिए अलग बनती है और हर एक site quality के लिए बन गेती है अगर चीर की एक species है तो अगर इसके लिए एक जगा पे site quality one के लिए टेबल बन गया यह टेबल तो वो जो यह टेबल है उसी चीर species के लिए दूसरी site quality पे applicable नहीं होगा दूसरी site quality के लिए आपको दूसरी टेबल बनानी पड़े लिए दूसरी टेबल बनानी पड़े लिए तो इसमें जो पेरमीटरस आपको पास आ जाते है इसमें क्या है यह जो पेरमीटरस लिखते किजिए आप स्टेंड एच अगा सिटेंड एच दूसरा क्या है का है यहां पर हाइट है थीके अगा दूसरा है जनाब नमबर आप टीज पर हैटेर आपने इसको थोड़ा फर्म करते हैं, नमबर आप 30 पर हेक्टेर हो गया, फिर आपके पास आगे मीन डाइमेटर एट डी बिएच, मीन, डाइमेटर, एट, एट, डी बी, एच, सहीए ये इसरफ प्रामीटर आगिया, उसके बाद आपके पास ये बेसल एरिया पर हेक्टेर, बेसल एरिया पर हेक्टेर, उसके बाद क्या है जी, उसके बाद बेसल एरिया मीन वाल्यूम पर की, और उसके बाद जनाब ये वाल्यूम पर हेक्टेर, वाल्यूम पर हेक्टेर, और उसके बाद जनाब हे पर्सन मॉटिलिटी, और उसके बाद जनाब आजाता है मीन इन्यूल इंक्रिमेंट, ये आपके पास वो स्टेट्मेंट से वो टेबुलेट्ट स्टेट्मेंट है जो के आपको मिलती है ये टेबल से, अब इसका क्या मतलब है, एक साइट्वालिटि वन है और ये टेबल हम कहते कि ये सपोर्स काईल एक स्विशी है, अब हम जब इस काईल की बात करते तो ये हमारे पास अच्छा ये बाद भी आप याद रख लें कि ये जो ऑँ इन टेबल होती है एक ये एक शिची की लिए बनती है एक साइट क्वालिटी की लिए बनती है दूसरी इसमें जो इंपार्टन बाद है ये किस ये इन इस प्रिपेरड पार्ट नार्मल पारेस्ट तो नार्मल इल्टेबल इसके टाइस में एक नार्मल इल्टेबल है तो नार्मल इल्टेबल नार्मल इल्टेबल नार्मल इल्टेबल नार्मल इल्टेबल नार्मल इल्टेबल नार्मल इल्टेबल इसको नार्मल इल्टेबल इसको नार्मल इल्टेबल इसको नार्मल इल्ट कर सिंपल प्न स्वाड़ी एं आरा हैं वह एक क्षीं जा था यहीं तो पुल-प्न सांपल प्लाट्स पर आ चिंहीं उन श्यूर्ट विए विरी डीन सिटी रिटेबल देंसे को टाम धाई जाते हैं जब आम अबस्टेंट डेंसिटी तो यह एमारे पास वेरियेबल डेंसिटी टेबल अमारे पास आएगा। फिर लिमिटेशन क्या है जब आप इसको इस्तिमाल करते हैं फील्ड में तो इसकी लिमिटेशन क्या हो सकती है। तो, the yield tables are designed mainly for application to even sendoेज शिल्बी कल्चेर system . इसको एनसे कबलबनेज केले लिया इंप्लाई कर सकते यह सिर्फ एन dit की अभिटेशन है। आभ इसको उनेवनेच़ फर्ष की ऍிस्तेमाल नहीं कर सकतें. They have limited application to forest stand with more complex structure and sylvical gesture practices. For example, uneven dicht unit stand of trees. This is the subject of ongoing research and development. A characteristic stand growth pattern and a particular management prescription have been reviewed in the construction ofелен suspended intencards. इसमें जब आप बनाते हैं तो पार्टिकुलर मनेजमेंट प्रसक्रिप्शन जब आप बनाते हैं तो पार्टिकुलर मनेजमेंट प्रसक्रिप्शन जब आप बनाते हैं तो पार्टिकुलर मनेजमेंट प्रसक्रिप्शन जब आप बनाते हैं तो पार्टिकुलर मनेजमेंट एक Particular Type Management Prescription or Particular Strand Growth के जैन में रखते कर इसमें से मुमूली सी भी डिवियेशन आ गई गई ग्रोथ में या मनेजमेंट प्रक्रिसे सी में. तो इस की जो परमेशन ने उसी टेबल के जो तोड़ी सी फिरकड़ बढ़ आ या। Direct comparison of the result for an actual strand with production from a table. may not be meaningful because it is inevitable, that the growth of an individual strand would vary in some way from pattern as you assume in the yield table. However, the trend of growth which are given in the table can be used to estimate the probable development of any particular strand. So, this all the time is that you have limitations. And in this ये टेबल के बारे में हमारी ही जो स्लाइड ये आज तक हम ने फड़ ली कि ये टेबल क्या है फिर पिरमीटर्स पिर टाइप और पिर ये